रामगण की राधा गोविंद विश्विद्याले में हिंदी पख्वाडा के तहत हिंदी भासा के विकास में पत्रकारिता कई योगदान विशेपर एक विशेष कारेशालाय उजीत की गई जिसमें जीले के तमाम पत्रकारों के साथ साथ कॉलेट के चातर चातरा मौजूद हुए और हिंदी साहित विशेपर प्रकाश डाला गिया राधा गोविंद विश्विद्याले की गुलपती स्रीप बियंच साह की कोशिष्ट की तमाम जीले के पत्रकारों को सम्मामित करने का और विश्व विद्याले की प्रगती हेतु कलम के बुद्धी जीवी सिपाईयों से मस्वरा लेने का ताकि रामगड के छात्र छात्रा और होनहारों का भविस से उज्वल हो सके और ये कारेक्रम एतिहासिक मौके का गवाह तब बना जब जीले के तमाम electronic media और print media के रामगड जीले के विविन छेत्र के पत्रकार और समवदाता एक साथ मौजूद हुए इस कारेक्रम में राची से चल कर आए पत्रकारिता छेत्र के दिगजों ये मुखारविन से कई तिशा निर्देश इन पत्रकारों को मिला साथ ही अतितियों और राधा गुविन विश्विद्याले के गुलपती ने सयुक्त रूप से कलम के सिपाईयों को मौमेंटों देकर सम्मानित किया और समाज के उननती में इनके योगदान और इनकी भागेदारी को काफी सरहा और दिल से इनका धन्यवाद दिया इस कारेक्रम का पीदिवत उद्गाटन मुख्य अतिति के रूप में मौजूद वरिष्ट पत्रकार और पुर्व सूचना आयुक्त बैजनात मिस्र योगेश किसले सेलेश कुमार दूबे दिलिप कुमार तथा राधा गोविन विश्विद्याले के कुलपती बैजनात सा ने संयुक्त रूप से दीप परजलीत कर किया इस मौके पर मौजूद तमाम अतितियों का मोमेंटो दे कर और सौ लोड़ा कर स्वागत किया गया इस कारेक्रम में सामील हुए विद्वानों ने हिंदी के विकास में पत्रकारिता के योगदान के बारे में अपने अपने व सफिक विकास हो रहा है और हिंदी का भविश्य भी उज्वल है राज बनने के बाद ह PPE में ब्रिद्दी हुई है साथ नोंने कहा कि हिंदी भासा को निर्मान और इसे आगे बढ़ाने का काम पत्रकारिता ने किया है किसी भी देश के विकास का संबन भासा से है इससे देश क कि युवाओं को समझना होगा इससे हिंदी को विकास और मुकाम मिलेगा कि युवाओं को विकास और मुकाम मिलेगा यह मुशन थेन था कि हिंदी कि हमाज को वह ऑ्रग ऀंदी में पूल हैं आज हम इससे हें अ ano हमें होजो हुआ हमारे अफ्ना बना रही आ चाहा है दो है हिंदी आ जा रहा है यहत्तिर लेकी जा रहा है अपनी भासा लेके जा रहा है मैं बुरी दुनिया में कुम जपाई करता है? यह जपाई करता है? तो किला करता है?